Hello and welcome to ABHIPEDIA powered by Abhimanyu IAS. My name is Neharika Walia और मैं आपके साथ EPFO की एक नई नोटिफिकेशन को डिस्कस करने के लिए आई हूँ। आज हम डिस्कस करने वाले हैं उनका time table and instructions for the candidates. देखिए, अब उन्होंने हमें ये तो पता था कि नाइन्थ मई को हमारा एग्जाम है, बट अब उन्होंने टाइम टेबल भी रिलीज कर दिया है। इस पर्टिकुलर नोटिफिकेशन की डिटेल्स आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। This particular instruction says कि आपका एग्जामिनेशन टाइम होगा सुबह दस बजे से लेकर दोपहर के बारह बजे तक, and they have named it as general ability test. So general ability test को जब आप रिव्यू करते हैं तो क्या होगा, इस एग्जामिनेशन के उन्होंने बता दिया है कि नेगेटिव मार्किंग क्या है, वो पॉइंट थ्री थ्री ही है। So that is thirty three point three three percent, one third रहेगा आपका नेगेटिव मार्किंग, और हर एक क्वेश्चन कैरी करेगा आपका same number of marks. So इसका मतलब ये है कि अगर हम प्रीवियस के अकॉर्डिंग ही चले, because उन्होंने स्पेसिफाई नहीं किया नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होंगे, बट अगेन हम वही मानकर चल सकते हैं कि मे बी वन ट्वेंटी ही होंगे। अलॉन्ग विद that उन्होंने बोला है कि कैंडिडेट्स को टेस्ट सेंटर पर कम से कम वन आवर पहले पहुंचना चाहिए और जो एंट्री है वो आपकी नाइन फिफ्टी पे बंद हो जाएगी। So it's always preferable that you reach before time, तो एटलीस्ट वहाँ पर वो स्ट्रेस नहीं होता कि पता नहीं अंदर एंटर कर पाएंगे या नहीं। ई ADMIT CARDS जो है वो आपके उस टाइम पर हो सके तो अपने साथ में, रादर it's always better कि आप एटलीस्ट दो तीन दिन पहले अपने सारे डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करके चलो, ताकि एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ टाइम पर आपको प्रॉब्लम ना हो। So they have said it clearly कि आपके पास आपकी ई ADMIT CARD की कॉपी होनी चाहिए। उनकी स्कीम ऑफ द टेस्ट क्या रहने वाला है, वो टू आवर्स का टेस्ट है, हर एक क्वेश्चन इक्वल मार्क्स कैरी करेगा और ये जो टेस्ट है उसके मैक्सिमम मार्क्स है थ्री हंड्रेड। ठीक है, तो उन्होंने वो भी बता दिया। साथ ही साथ उन्होंने बोला है penalty will remain one third. पहले भी उन्होंने वन थर्ड ही कही थी, तो it is still one third. And syllabus में उन्होंने वो पूरी डिटेल्स दी थी जो जो हमारे, अ, इसके अंदर कवर हो रहे हैं, be it gap, be it Indian polity, be it industrial relations and labour laws, gentle, uh, general mental ability and quantitative aptitude, social security, ये सब उन्होंने स्पेसिफाई कर दिया। Then they have stated कि इसका, अ, वेटेज कितना है। जो जनरल एबिलिटी टेस्ट है उसका सेवेंटी फाइव हो गया आपकी weight, and then twenty five weight, that is seventy five percent जो आपको कहीं ना कहीं इस, अ, ऑर्गेनाइजेशन में सिलेक्ट होने के लिए, अ, जो आप कह सकते हो वो बूस्टर है ना, वो ये एग्जाम है। और ट्वेंटी फाइव परसेंट आ जाता है आपका इंटरव्यू का portion to qualify for the interview. Okay, so now the next point is कि, अ, इसके ADMIT CARDS अपने साथ में कैरी कीजिएगा। अ, इनमें ना इन्होंने कुछ स्पी-, अ, चीज़ें स्पेसिफिकली क्लियरली बोल दी हैं, वो ये है कि you need to carry a black ball point pen. ठीक है, तो आप कोशिश कीजिएगा कि आपको इस चीज़ का ध्यान पहले ही रहे कि आप अपने पास पहले ही एक बॉल पॉइंट पेन रखें, and that shall be Black black ball point pen ही आप ओ एम आर शीट्स पर यूज़ कर सकते हो फॉर द कलरिंग, जो भी हमें स्क्रिबल करना होता है उस पर लिखना होता है। At the same time in case कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो सुपरवाइजर की जो भी वहाँ पर आपके एग्जामिनर प्रेजेंट होंगे उनकी प्रेजेंस में आप उन चीज़ों को करेक्ट भी कर सकते हैं। बट कोशिश कीजिएगा कि जब आप ओ एम आर शीट पर चीज़ें फिल करते हैं तो उसमें मिस्टेक के चांसेस ना हो। बाकी उन्होंने बेसिक चीज़ें बताई हैं, अलॉन्ग विद दैट उन्होंने कोविड की गाइडलाइंस को ध्यान में रखते हुए ये भी बता दिया है कि the mask are compulsory, you can carry your own personal sanitizer and your transparent water bottle. Rest उन्होंने बोला है कि आपका ई ADMIT CARD आपको कैरी करना है। These are all the basic details regarding the e admit card. Conduct of the recruitment test के बारे में उन्होंने डिटेल्स दे दी थी कि आपको जहां पर बैठना है, द बेसिक वंस, ऐसा कुछ जनरल ही है सब कुछ, there is no specific thing जो इन्होंने कुछ डिफरेंट रखा है। So they have specified O M R sheets आपको मिलेंगी जिसमें आपको अपनी चीज़ें फिल करनी है and then you need to make sure कि आप उसमें uh, कोई मिस्टेक ना करें। इन केस कोई प्रॉब्लम हो जाए तो then there is a supervisor, वो आपकी हेल्प कर सकते हैं। And no candidate shall be allowed, कोई लास्ट थर्टी मिनट्स में you won't not be allowed to go anywhere. So वहां पर आपको है, अदरवाइज आप जा सकते हो। एंड साथ ही साथ हैंडलिंग ऑफ ओ एम आर आपकी उसके रिगार्डिंग उन्होंने बोल दिया है कि अगर उसमें कोई प्रॉब्लम हुई तो आप क्या करोगे। Then this is the point, all the corrections and changes in the writing the roll number must be initiated by the candidate. अगर आप आपसे कोई गड़बड़ हो जाती है, because again O M R sheet है, अगर उसमें कोई मिस्टेक हुई तो वहां पर इनविजिलेटर प्रेजेंट होंगे और वहां पर जो भी सुपरवाइजर होंगे वो काउंटर साइन कर देंगे। So the basic things are there. Rest उन्होंने क्या बोला है, कौन सी चीजें आपके साथ में अलाउड है। The basic thing is black ball point pen, क्योंकि ओ एम आर शीट पर सिर्फ और सिर्फ ब्लैक बॉल पॉइंट पेन ही अलाउड है। कुछ चीज़ें हम बाद में भूल जाते हैं तो इसीलिए बेटर है कि you make sure कि ये चीज़ें आप पहले ही तैयार करके रखें। साथ ही साथ मास्क uh, आपके लिए रिगार्डिंग बोल दिया है। देन कैंडिडेट्स को मास्क रिमूव करना का सिर्फ एक ही जगह पर है जहां पर उनको वेरिफिकेशन करनी है। Rest you are required to wear it. Along with that you can carry your own sanitizer and a transparent water bottle. Rest उन्होंने वही बोला कि कोविड के जो बेसिक नाइनटीन, कोविड नाइनटीन के जो बेसिक आपके सोशल डिस्टेंसिंग के नॉर्म्स हैं, you need to go ahead with it. So I would say कि अगर इस पूरी नोटिफिकेशन में अपने काम की चीज़ें क्या क्या आ जाती हैं, नंबर वन, टेन टू ट्वेल्व, मतलब सुबह दस बजे पेपर शुरू होगा, बारह बजे खत्म होगा, और उस टाइम टाइम के बीच में मेरे लिए time nine ten P M ten M नहीं होना चाहिए, क्योंकि मेरे दिमाग में अगर मैं टेन टू ट्वेल्व के अकॉर्डिंग चलूंगी तो गलत हो जाएगा। So I need to think about it कि उन्होंने कहा है कि you should be there by nine, because nine fifty पर गेट्स बंद हो जाएंगे, दैट मीन्स आप उसके बाद एग्जामिनेशन के लिए जा नहीं पाएंगे। So this is the number one point, that is आपको टाइम का ध्यान रखना है। नंबर टू ध्यान देने वाली चीज़ क्या है, वो ये कि आपको ब्लैक बॉल पॉइंट पेन अपने साथ में रखना है, और क्योंकि हमें ओ एम आर शीट पे वर्क करना है, सो ओ एम आर शीट की प्रैक्टिस अपने लेवल पर ज़रूर करनी चाहिए, ताकि ना आपको वहाँ पर पेपर में ना ओ एम आर शीट पर आपको कितना टाइम लगता है उसके अंदर स्क्रिबल करने में, वो आप कंसिडर करके चलें। जितनी प्रैक्टिस हमारी अच्छे से होती है उतना ही हम पेपर अच्छे से कर पाएंगे। So keep working hard, hardly a month is left. I am not considering the part of May as at all, क्योंकि प्रॉब्लम ये है नाइन डेज़ को तो हम क्या काउंट करें, उन नौ दिनों में तो आपको शायद टेस्ट सीरीज और उन सब में ही जाएगा। So this is the last time जब आप इस एग्जामिनेशन के लिए पूरी हार्ड वर्क कर सकते हैं। एक साल हो गया, you have been putting so much of efforts into this, don't let it go like that. अच्छे से पढ़ाई कीजिए ताकि जब हम पेपर में जाकर बैठे तो हमें पता हो कि हमने मेहनत की थी और इस एग्जामिनेशन को देने के लायक हम हैं। So that that is a moment moment जहाँ पर एक इंसान सोचता है कि now I can do that. तो वहाँ पर आप कोशिश कीजिए कि ये चीज़ें मेरी हैं और इसे मैंने खुद कर, कंप्लीट करना भी है। So all the very best for the examination and do your best. Thank you.